दोस्तों देखिए, ये high speed ceiling fan है। इस high speed ceiling fan में प्रॉब्लम ये है कि जब इसमें लाइन दिया जाता है तो ये high speed ceiling fan घूमता नहीं है। तो ये क्यों नहीं घूमता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले Series Test Lamp ले लेता हूँ। देखिए मैंने Series Test Lamp ले लिए हैं। अब Series Test Lamp का वायर इस fan में जोड़ देता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसमें Series Test Lamp का वायर जोड़ दिए हैं। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ और देखता हूँ ये घूमता है या नहीं। तो देखिए ये high speed ceiling fan नहीं घूमता है। इसके capacitor यानी कि इसके कंडेंसर को भी बदल कर देख लिया गया, फिर भी ये नहीं घूमता है। तो अब मैं इसका सारा कनेक्शन खोल देता हूँ। सारा कनेक्शन खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने सारे कनेक्शन को खोल दिए हैं। इसमें तीन कलर के वायर हैं, एक रेड, एक येलो और एक ब्लू। तो इसमें जो रेड वाला वायर है, ये वाला जो रेड वाला वायर है, ये तो आप जानते हैं ये common wire है। तो इसी में Series Test Lamp का एक वायर जोड़ देना है इस तरह से, और दूसरा वायर को इस येलो वाले वायर में इस तरह से जोड़ देना है। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या होता है। तो देखिए मैं इसमें सीरीज लाइन दे रहा हूँ। तो देखिए इसमें जो बल्ब है ये बिल्कुल ही नहीं जलता है। इसे थोड़ा सा भी जलना चाहिए लेकिन ये बिल्कुल ही नहीं जल रहा है। इसका मतलब प्रॉब्लम इसमें तो है ही। अब देखते हैं ब्लू वाले वायर में क्या होता है। तो इस वायर को मैं खोल लेता हूँ जो येलो वाले वायर में जोड़ा हूँ, और इसे मैं ब्लू वाले वायर में जोड़ लेता हूँ। और इसे जोड़ने के बाद देखता हूँ कि इसमें क्या होता है। इसमें जो ये रेड वाले वायर में जुड़ा ही रहना चाहिए, इसमें नहीं खोलना है, ठीक है। तो अब मैं इसमें लाइन देता हूँ और देखता हूँ क्या होता है। तो देखिए इसमें बल्ब देखिए जल रहा है। ये जो बल्ब जल रहा है, ये वाला बल्ब, इस तरह से दोनों ही वायर में बल्ब जलना चाहिए था। येलो वाले में भी जलना चाहिए था और ब्लू वाले में भी जलना चाहिए था, लेकिन सिर्फ ब्लू वाले वायर में ये बल्ब जल रहा है। इसका मतलब ये जो ब्लू वाला वायर है ये स्टार्टिंग coil का वायर है और इसमें जो ये पीला वाला वायर है ये रनिंग coil का वायर है। तो इसमें रनिंग coil का ही वायर से प्रॉब्लम है, ठीक है, यानी कि रनिंग coil में ही कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो इसे खोलना होगा, तो मैं इसे पूरी तरह से खोल देता हूँ। खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने पंखे को पूरी तरह से खोल दिए हैं और आप देख सकते हैं ये पंखा में coil जो है, देखिए देखिए ये यहाँ पर शॉर्ट किया हुआ है। ये आपको क्लियर दिख रहा है कि ये पंखा शॉर्ट है। देखिए यहाँ पर जला हुआ दिख रहा है आपको, देखिए ध्यान से, ये यहाँ पर जला हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर जला हुआ है, देख लीजिए, यहाँ पर जला हुआ है। तो ये पंखा शॉर्ट किया है, तो शॉर्ट होने के कारण इस तरह से ये जला हुआ आपको दिख रहा है। तो बहुत से लोग कमेंट्स करते हैं कि मेरा पंखा घूमता नहीं है। तो देखिए, नहीं घूमने का एक कारण ये भी है कि इस तरह से पंखा आपका शॉर्ट कर जाएगा तो आपका पंखा नहीं घूमेगा, ठीक है। दोस्तों, मैं इस पंखे को रिपेयर करके नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि अगर मैं इस पंखे को रिपेयर करके दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत काफ़ी लंबी बन जाएगी और फिर क्या होगा कि आप लोग में से बहुत से लोग कमेंट्स करने लगेंगे कि इतनी लंबी वीडियो क्यों बना देते हैं इतने छोटे काम के लिए, तो इसलिए मैं ये वीडियो बनाऊंगा ही नहीं, ठीक है। इसे मैं रिपेयर करके नहीं दिखाऊंगा। तो मैं सिर्फ ये बताना चाहता था कि अगर आपका पंखा नहीं घूमता है तो आपका पंखा इस तरह से शॉर्ट भी हो सकता है।